जय हिंद एवरीवन, मैं सचिन यादव आप सबका स्वागत करता हूं SD campus teaching exams पर। आप सभी के मन में एक बहुत बड़ा सवाल चल रहा होगा, एक लंबे समय से शिक्षक भर्ती का आप सभी इंतजार कर रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में शिक्षक की भर्ती नहीं आई है सर, अब हम क्या करें, बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट हैं। अभी कुछ ही दिन पहले, एक से दो तीन दिन पहले आपने देखा होगा एक नोटिस बड़े ही सुर्खियों में चल रहा है। आखिर वो नोटिस क्या है, क्या सच है, झूठ है, क्या है, Vacancy आएगी या नहीं आएगी, आपके मन में तमाम सारे सवाल चल रहे होंगे। तो मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के द्वारा आपकी भर्ती की जाएगी। ठीक है, अब आपकी भर्ती आएगी कब, इस पर हम डिटेल चर्चा करने वाले हैं। आप सभी के मन में क्या-क्या सवाल चल रहे होंगे, आप सभी के मन में सवाल चल रहे होंगे कि उत्तर प्रदेश में पांच साल से शिक्षक भर्ती नहीं आई है, इसलिए पढ़ाई करने का मन नहीं करता है। यह लाजमी है, आपके मन में यह सवाल चल रहा होगा और जाहिर है भाई, एक लंबे समय से भर्ती नहीं आई है तो जिन विद्यार्थियों ने शिक्षक बनने का सपना देखा था वो पूरा नहीं हो पा रहा। एक तरीके से बहुत ज्यादा हतोत्साहित हैं विद्यार्थी, लेकिन आपको हतोत्साहित होना नहीं है। जब इतना पेशेंस आपने रख लिया है तो थोड़ा पेशेंस और रखिएगा। मैं आप सभी को डिटेल से बताने वाला हूं कि आखिर कब ये Vacancy आएगी, आएगी भी कि नहीं आएगी, हम डिटेल चर्चा करेंगे। ठीक है भाई, चलिए हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। और आपके मन में क्या सवाल चल रहा होगा, क्या शिक्षक सपना पूरा नहीं हो पाएगा सर हमारा, जो हमने शिक्षक बनने का सपना देखा है क्या वो अधूरा रह जाएगा? ऐसा बिल्कुल नहीं है भाई, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और भी आपके मन में सवाल चल रहे होंगे। ठीक है भाई, चलिए तो इन सभी सवालों के हम जवाब करने वाले हैं। अभी कुछ दिन पहले एक नोटिस वायरल हुआ, उस नोटिस का जब तक हमने ऑथेंटिक तरीके से उसकी न्यूज नहीं निकाल ली तब तक हमने ये नोटिस आप सभी के साथ साझा नहीं किया है। ठीक है, क्या है ये नोटिस, आइए अब हम जान लेते हैं इस नोटिस के बारे में। इस नोटिस के बारे में हम जान लेते हैं कि क्या है आखिर सर ये नोटिस। ठीक है भाई, चलिए, ये प्रारूप नियमावली है। प्रारूप नियमावली का मतलब यह हुआ कि ये ऑथेंटिक नहीं है। अभी ये बोर्ड की तरफ से, आयोग की तरफ से ये ऑथेंटिक, ये जो प्रारूप दिया गया है वो ऑथेंटिक नहीं है, लेकिन ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है, ये सच है। और इसमें चेंजमेंट भी देखने को मिलेगा आपको। देखना, जब आयोग के द्वारा ऑफिशियल नोटिस आएगा तो उसमें कुछ चेंजमेंट भी देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि बहुत ज्यादा चेंजमेंट देखने को ना भी मिले। ठीक है भाई, इसमें क्या बोला गया है कि उत्तर प्रदेश अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय अध्यापकों की भर्ती और सेवा शर्तें नियमावली 2024, ये नियमावली केवल निकाली गई है जो एडेड स्कूल होते हैं उनके लिए, जो भी एडेड स्कूल होते हैं उनके लिए ये नियमावली निकाली गई है कि उन सभी शिक्षकों को किस तरीके से भर्ती किया जाएगा, राइट। चलिए, तो ये बहुत बड़ी एक नियमावली है, आप इसको आराम से रीड कर सकते हैं। मैं आप सभी को ये जो नोटिस है वो अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा देंगे, SD campus teaching exams पर, राइट। इसमें सब कुछ दिया गया है, देखिएगा। संक्षिप्त नाम और प्रारूप यह नियमावली उत्तर प्रदेश अशासकीय सहायता एवं माध्यमिक विद्यालय अध्यापकों की भर्ती एवं सेवा शर्तें नियमावली 2024 कही जाएगी। ठीक है, इसी तरीके से बहुत सारी चीजें दी गई हैं।
अधिनियम से तात्पर्य इंटरमीडिएट शिक्षा अधिनियम 1921 से है, यानी कि सारी शर्तें इसमें दी गई हैं कि किस किस शर्त के तहत ये भर्ती पूरी की जाएंगी। ठीक है भाई, इसमें सारी चीजें बोली गई हैं। ये कहा गया है यहां देखिए श्रेणी तीन को देखिएगा, प्रशिक्षित स्नातक श्रेणी के अध्यापक 100% आयोग के माध्यम से सीधी भर्ती द्वारा। ठीक है, आगे क्या बोला गया, परंतु ऐसे इंटरमीडिएट कॉलेज और हाई स्कूल जहां संबंध प्राथमिक अध्यापक उत्तर प्रदेश हाई स्कूल तथा इंटरमीडिएट कॉलेज अध्यापकों तथा अन्य कर्मचारियों के वेतन का भुगतान अधिनियम 1971 के उपबंधों अधीन वेतन प्राप्त कर सके हैं। ठीक है, ये सारी डिटेल इसमें दी गई है कि किस के तहत आपकी भर्ती कराई जाएगी। जो इसमें मेन जो इसमें मेन चेंज बहुत बड़ा जो बदलाव एक देखने को मिला है वो बदलाव उम्र को लेकर देखने को मिला है। उम्र को लेकर देखने को मिला है, जो बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला है वो उम्र को लेकर देखने को मिला है। क्या इसमें उम्र सीमा क्या रखी गई है, एज क्राइटेरिया क्या रखा गया है, तो मिनिमम जो उम्र है, जो मिनिमम उम्र है वो कितनी रखी गई है, वो 21 वर्ष रखी गई है। ठीक है, और जो मैक्सिमम उम्र है वो कितनी रखी गई है इसमें, वो 40 वर्ष रखी गई है। ठीक है, ये एक सबसे बड़ा चेंजमेंट यहां देखने को मिला है। अब क्या इस नोटिस को सच माने में यह देखा जाए कि यह बिल्कुल सच है, तो हम ये बिल्कुल सच अभी नहीं कह रहे हैं। ठीक है, केवल एक प्रारूप है। ठीक है, अब बोर्ड जब तक आयोग इसको ऑफिशियल नहीं मान देगा तब तक हम इसको ऑफिशियल बिल्कुल नहीं कहेंगे और ये ऑफिशियल है भी नहीं। लेकिन हो सकता है कि इसी प्रारूप पर आपको आयोग नोटिस भेजे, ये सच है। ठीक है, इसमें कोई दोहराई नहीं है। ठीक है भाई, चलिए, तो ये चेंजमेंट जो देखने को मिला है वो मैंने आप सभी को बता दिया। तो हो सकता है कि इसके तहत इस तरीके से भर्ती की जाएंगी। ठीक है, चलिए अब आपके मन में जो सवाल चल रहे हैं वो मैं आप सभी को एक बार क्लियर कर दूं। क्या शिक्षक सपना पूरा नहीं हो पाएगा? यस होगा। ऐसा नहीं है कि आपके शिक्षक बनने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है भाई। आपके शिक्षक बनने का जो सपना है वो पूरा होगा, हंड्रेड परसेंट पूरा होगा। अब मैं आप सभी को सबसे पहले तो ये बताना चाहूंगा कि उत्तर प्रदेश सेवा शिक्षा सेवा चयन आयोग के द्वारा आपका उत्तर प्रदेश SUPER TET कंडक्ट कराया जाएगा। लेकिन कब आएगी भर्ती, तो मैं आप सभी को सीधी बात बता दूं कि ये भर्ती जो है आपकी, ये जो भर्ती है आपकी, ये इलेक्शन के बाद आने की पॉसिबिलिटी है। इलेक्शन के बाद आने की पॉसिबिलिटी है। इलेक्शन से पहले तो अब आ ही नहीं सकती है क्योंकि आचार संहिता लग चुकी है। ठीक है, और इलेक्शन के बाद आएगी, क्या इलेक्शन के तुरंत बाद आ जाएगी, जून या जुलाई में Vacancy देखने को मिल जाएगी? तो पॉसिबिलिटी है, हंड्रेड परसेंट हम नहीं कहते हैं, पॉसिबिलिटी है नाइंटी परसेंट, नाइंटी परसेंट पॉसिबिलिटी है कि जून लास्ट तक Vacancy देखने को मिले, जून या जुलाई के स्टार्टिंग में Vacancy देखने को मिले, लेकिन हम पॉसिबिलिटी जता रहे हैं। ठीक है, हंड्रेड परसेंट हम नहीं कह रहे हैं। ठीक है, लेकिन Vacancy आएगी ये निश्चित है, Vacancy आएगी ये निश्चित है, ये कंफर्म है। तो अपने मनोबल को मत तोड़िएगा आप लोग। ठीक है, Vacancy आनी निश्चित है।
जून जुलाई नहीं आएगी, हम कह रहे हैं अगस्त सितंबर तक आएगी, लेकिन Vacancy जरूर आएगी। ठीक है भाई, तो आप ये समझ लीजिएगा कि अगर आपने सपना देखा है कि यूपी SUPER TET के तहत हम यूपी में शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप जरूर बनेंगे। आप इस चीज के लिए एकदम निश्चिंत रहिए। ठीक है, तब तक आप क्या करेंगे जब तक Vacancy नहीं आ रही है? क्या हम केवल इंतजार करते रहेंगे? नहीं, सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा कि तब तक आप लोग क्या करेंगे। राइट now चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका यह सवाल लाजमी है, आपके मन में यह सवाल चल रहा होगा कि उत्तर प्रदेश में पांच साल से शिक्षक भर्ती नहीं आई है सर, इसलिए मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता। तो पढ़ाई में मन नहीं लगता है, हाँ मैं जानता हूं थोड़ा सा डिमोटिवेट होंगे, जाहिर सी बात है ये। ठीक है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। क्या शिक्षक सपना पूरा नहीं हो पाएगा? होगा भाई, पेशेंस रखिए। मैं अभी बोल रहा था कि आपका शिक्षक सपना पूरा होगा। अब आपको करना क्या चाहिए, आ जाइए। तो अब क्या करें सर हम, अब हम क्या करें, अब हमें क्या करना चाहिए? तो मैं आप सभी को बता दें, अपनी पढ़ाई को बंद मत करिए, अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए। जब तक आपकी उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती आपको देखने को नहीं मिल रही है तब तक आप अदर स्टेट की Vacancy देख सकते हैं, जैसे बीपीएससी हुआ, DSSSB हुआ। जो DSSSB की जो Vacancy है वो भी अपने आप में एक अच्छी Vacancy है, बहुत अच्छी Vacancy है। दिल्ली में रहकर आपको एक अच्छी सैलरी के साथ एक शिक्षक बनने का सपना देती है DSSSB। ठीक है भाई, तो ये भी आप चूज कर सकते हो। बिहार में आपने देखा कि अभी 3.0 Vacancy आई थी, अब इसी तरीके से टीआरई 4.0 आएगी, तो आप बिहार में भी अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं अदर स्टेट में। कब तक? जब तक आपकी यूपी में, अगर आप ये यूपी के निवासी हैं, उत्तर प्रदेश के निवासी हैं और चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में हम शिक्षक बने, तो उसके लिए अभी क्या कर सकते हैं, आप वहां पे फॉर्म फिल कर सकते हैं। ठीक है, जब आपके यूपी में शिक्षक भर्ती आएगी तब आप वहां पर अपना आराम से फॉर्म फिल करके और अपनी तैयारी और बेहतर तरीके से करके आप अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कर सकते हैं। लेकिन तब तक के लिए ऐसा नहीं है कि हाथ पे हाथ रखे बैठ जाना है, केवल प्रिपरेशन जारी रखिए और अपने अदर स्टेट में देखिए, जहां भी आपको, जहां भी आपको जाना है वहां आराम से आप फॉर्म फिल करके वहां पे Vacancy एक अपनी सीट पक्की कर सकते हो। कोई ऐसा नहीं है कि बिहार मेरे भाई हजार, पांच हजार, छह हजार, दस हजार किलोमीटर दूर है, ठीक है, ऐसा नहीं है भाई, आप वहां भी जॉब कर सकते हैं तब तक के लिए जब तक आपके स्टेट में आपकी Vacancy नहीं आती है तब तक के लिए। ठीक है भाई, आप DSSSB में जा सकते हैं, यानी कि अदर स्टेट में आप अपना फॉर्म फिल करके वहां अपनी पहले जॉब पक्की करो, जिससे कि थोड़ी जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो भी आपकी स्ट्रांग हो जाएगी और प्रिपरेशन आप अपनी जारी रखिएगा। ठीक है भाई, आपकी पूरी पॉसिबिलिटी है, मैंने अभी आपको बताया कि पूरी पॉसिबिलिटी है जुलाई या अगस्त तक आपके फॉर्म देखने को आपको मिल जाए हंड्रेड परसेंट। ठीक है भाई, पूरी पॉसिबिलिटी है। ठीक है, तो आप लोगों को तब तक के लिए हतोत्साहित नहीं होना है, इन वैकेंसियों पे थोड़ा सा फोकस करना है। अभी देखिएगा KVS की Vacancy आई थी और KVS की हो सकता है Vacancy बहुत जल्द फिर आपको देखने को मिल जाए, इलेक्शन के बाद KVS की Vacancy फिर हो सकता है देखने को मिल जाए, तो आप लोग इनमें भी फॉर्म फिल करिए। ठीक है, तो आप सभी अच्छे से अपनी पढ़ाई में लगे रहिए। होप सो ये टारगेट आपको समझ में आ गया होगा कि अब आपको क्या करना। UP शिक्षक भर्ती के विषय में मैंने आपको बता दिया है कि भाई इलेक्शन के बाद आपकी Vacancy आने की पूरी पॉसिबिलिटी है, तो अपनी तैयारी में लगे रहिए, अच्छे से पढ़ते रहिए। आप सभी के लिए जो ये नोटिस वायरल हो रहा वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा देंगे SD campus teaching exams पर, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए इसी चैनल पर।
शानदार तरीके से आप अपनी पढ़ाई करते रहिए। हमारी बहुत ही शानदार क्लासें भी चल रही हैं इस चैनल पर। आप CTET, अगर कोई विद्यार्थी चाहते हैं अभी CTET ही उनका क्वालिफाई नहीं है तो CTET की भी हमारी क्लासें चल रही हैं। चंडीगढ़ में अभी शिक्षक भर्ती आई हुई है, वहां की हमारी क्लासें बहुत अच्छे से चल रही हैं। तो आप अपने साथ, हमारे साथ जुड़कर अपनी तैयारी में और चार चांद लगा के अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। तो पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो दिल से लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए ऐसी शानदार इंफॉर्मेशन के लिए, ऐसी शानदार क्लास के लिए। Okay, bye bye, take care.